हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का online studyacademy में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश की आर्थिक समीक्षा देखेंगे जो कि 2020-2021 के लिए है। और मध्य प्रदेश का कोई भी एग्जाम ले लीजिए, MPPSC है, एमपी पटवारी है, एसआई है, अ, vyapam के जो एग्ज़ाम होते हैं, तो जितने भी एग्ज़ाम होते हैं मध्य प्रदेश के लिए, सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है आज का। तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए आर्थिक समीक्षा करता कौन है मध्य प्रदेश का। तो आर्थिक एवं सांख्यिकी संचालनालय मध्य प्रदेश द्वारा ये समीक्षा की जाती है। और ये समीक्षा की क्यों जाती है? तो मध्य प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है उसका लेखा जोखा प्रदान करने के लिए इस आर्थिक समीक्षा का प्रकाशन किया जाता है। तो इस सर्वेक्षण के अनुसार आधार वर्ष 2011-12 रखा गया है। और स्थिर भावों पर अगर बात करें तो प्रदेश का जो सकल घरेलू उत्पाद है ये 3,15,562 करोड़ रुपए था। कब? 2011-12 में। इसके अलावा 2019-20 में जीडीपी की बात करें तो ये थी 5,80,406 करोड़ रुपए। और 2020-21 में अगर बात करें तो इसमें जीडीपी हो गई है मध्य प्रदेश की 5,60,845 करोड़ रुपए। तो इतना अनुमान रखा गया है कि 2020-21 की जो जीडीपी है ये 5,60,845 करोड़ रुपए रहेगी। तो ये डेटा आपको यहाँ से याद रखना है। तो राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में बढ़ोतरी कितनी हुई है? तो 2019-20 में 83.93% हुई है आधार वर्ष के कंपैरिजन में बात करें जो कि 2011-12 है। और 2020-21 में 77.73% बढ़ोतरी हुई है। इसके बाद प्रचलित कीमतों पे बात करें तो जो राज्य का सकल घरेलू उत्पाद है ये 2019-20 में 9,37,405 करोड़ रुपए रहा है और 2020-21 में 9,17,555 करोड़ रुपए रहा है। तो अगर हम प्रचलित कीमतों पे बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में यानी 2019-20 के कंपैरिजन में 2020-21 की जो जीडीपी है इसमें 3.37% की गिरावट देखी गई है। इसके अलावा 2011-12 में जो सकल घरेलू उत्पाद का प्रारंभिक क्षेत्र था उसका जो अंश था ये 33.85% था, जो कि 2020-21 में 34.59% रहा प्रचलित कीमतों पे, और स्थिर कीमतों पे 36.82% हो गया। इसके अलावा 2011-12 में जो तृतीय क्षेत्र का अंश है सकल घरेलू उत्पाद में ये 39.06% था, जो कि स्थिर कीमतों में 2020-21 में 37.56% हो गया है। और वहीं बात करते हैं 2011-12 के जो द्वितीय क्षेत्र का अंश था ये 27.09% था और अब 2020-21 में ये 25.62% हो गया है। इसके बाद बात करते हैं प्रति व्यक्ति आय की। तो स्थिर मूल्यों पे पहले बात करते हैं तो 2011-12 जो है आधार वर्ष रखा गया है। तो 2020-21 में प्रति व्यक्ति जो शुद्ध आय है ये 58,425 रुपये होने का अनुमान है दो हज़ार उन्नीस बीस में ये जो प्रति व्यक्ति आय थी ये बत्तीस हज़ार दो सौ छत्तीस रुपये थी। इसके अलावा प्रचलित भावों पे बात करें तो 2019-20 में जो प्रति व्यक्ति आय है ये एक लाख तीन हज़ार दो सौ अट्ठाईस रुपये है तथा 2020-21 में ये इसके अलावा प्रचलित भावों पे बात करते हैं तो 2019-20 में जो प्रति व्यक्ति आय रही है ये एक लाख तीन हज़ार दो सौ अट्ठासी रुपये थी। यहीं 2020-21 में अगर बात करते हैं तो प्रति व्यक्ति आय है अंठानवे हज़ार चार सौ अठारह रुपये। तो वर्तमान वर्ष में प्रति व्यक्ति आय में चार दशमलव सात एक प्रतिशत की कमी देखी गई है। तो अब यहाँ पे देखिए याद रखने के लिए कुछ योग्य तथ्य दिए गए हैं। यहाँ पे वर्ष 2019-20 और 2020-21 के दिए हुए हैं ये डेटा, और जो राशि है ये याद रखिएगा करोड़ रुपए में है। तो जो राजस्व घाटा है ये दो हज़ार छः सौ संतानवे दशमलव सात सात करोड़ रुपए था दो हज़ार उन्नीस बीस में। दो हज़ार बीस इक्कीस में सत्रह हज़ार पाँच सौ चौदह दशमलव शून्य एक करोड़ रुपए हो गया। राजकोषीय घाटा बत्तीस हज़ार छः सौ तिरानवे दशमलव सात आठ करोड़ रुपए था वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में। दो हज़ार बीस इक्कीस में सैंतालीस हज़ार तीन सौ उनसठ दशमलव छः तीन करोड़ रुपए हो गया ये। इसके बाद देखते हैं राजकोषीय घाटे का प्रतिशत कितना रहा है। तो 2019-20 में तीन दशमलव छः एक प्रतिशत था, दो हज़ार बीस इक्कीस में चार दशमलव नौ नौ प्रतिशत था। इसके बाद है जीडीपी से राजस्व प्राप्तियाँ, तो एक लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ इकसठ दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए था दो हज़ार उन्नीस बीस में। दो हज़ार बीस इक्कीस में एक लाख छत्तीस हज़ार पाँच सौ छियानवे दशमलव तीन छः करोड़ रुपए हो गया। इसके बाद है शुद्ध लोक ऋण, तो तेईस हज़ार छः सौ इक्यासी दशमलव पाँच आठ था वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में, और सैंतालीस हज़ार एक सौ एक दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए हो गया दो हज़ार बीस इक्कीस में। इसके बाद है राजस्व व्यय, तो एक लाख इक्यावन हज़ार दो सौ उनसठ दशमलव शून्य छः करोड़ रुपए था वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में। यही चीज़ दो हज़ार बीस इक्कीस में रही है एक लाख चौवन हज़ार एक सौ दस दशमलव तीन सात करोड़ रुपए। फिर है ऋण एवं अग्रिम, तो आठ सौ सतहत्तर दशमलव एक सात करोड़ रुपए था वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में, और दो हज़ार बीस इक्कीस में बात करें तो एक हज़ार पाँच सौ छत्तीस दशमलव चार एक करोड़ रुपए रहा ये। फिर यहाँ पे देखते हैं औद्योगिक कामगारों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, तो मध्य प्रदेश के चार केंद्रों तथा भोपाल, जबलपुर, इंदौर तथा छिंदवाड़ा के साथ साथ अखिल भारत के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक लेबर ब्यूरो शिमला द्वारा 2001 को आधार वर्ष मानकर तैयार किए जाते हैं। इस ब्यूरो द्वारा कृषि एवं ग्रामीण श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक भी तैयार किए जाते हैं। इसके बाद है आधार आधारित राशन वितरण व्यवस्था यानी कि ए ई पी डी एस, तो प्रदेश की संपूर्ण पच्चीस हज़ार दो सौ छत्तीस उचित मूल्य की दुकानों पर पी ओ एस मशीन के माध्यम से राशन का वितरण किया जाता है। अक्टूबर माह 2019 से प्रदेश में ए ई पी डी एस का क्रियान्वयन किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत पात्र परिवारों का सत्यापन बायोमेट्रिक के आधार पर किया जाता है और उसके बाद उन्हें राशन वितरण किया जाता है। तो प्रदेश के लगभग चौबीस हज़ार ऑनलाइन उचित मूल्य की दुकान है, उनमें से जो पात्र हितग्राही हैं वो किसी भी दुकान से राशन प्राप्त कर सकते हैं। और अगर वर्तमान में बात करें तो लगभग तीन दशमलव आठ पाँच लाख परिवार हैं जो कि प्रति माह पोर्टेबिलिटी का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है, तो इस योजना के तहत इकहत्तर दशमलव दो नौ लाख गरीब परिवार हैं जिनकी महिलाओं को गैस कनेक्शन दिए गए हैं। इसके आगे कृषि की बात करते हैं तो देखिए आप सभी को पता है कि जो ग्रामीण जनसंख्या है, कृषि उनके इकोनॉमी का सबसे बड़ा स्रोत है। तो वर्ष 2020-21 में जो कृषि के फसल क्षेत्र हैं उनमें तीन दशमलव छः छः प्रतिशत की वृद्धि हुई है, जो कि 2019-20 में बारह दशमलव दो आठ प्रतिशत थी। तो कुल फसलों के उत्पादन में वर्ष 2019-20 में गत वर्ष की अपेक्षा तेईस दशमलव चार आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। उसके बाद बात करते हैं सन 2018-19 की तुलना में 2019-20 में तो जो दलहन है तो उसके क्षेत्रफल में पच्चीस दशमलव आठ सात की प्रतिशत की कमी देखी गई है और जो उत्पादन है उसमें बीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत की कमी देखी गई है। और इसी टाइम पे अगर हम बात करें अनाज व तिलहन की, तो अनाज में पच्चीस दशमलव दो शून्य प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है और तिलहन के क्षेत्र में बारह दशमलव दो आठ प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। अनाज का कुल उत्पादन वर्ष 2020-21 में एक पाँच शून्य छः तीन हज़ार टन रहा है और जो दलहन है इसका कुल उत्पादन वर्ष 2020-21 में 823 टन था। तो तिलहन का कुल उत्पादन वर्ष 2020-21 में आठ एक पाँच नौ हज़ार टन। कुल फसलों का जो उत्पादन हुआ है ये वर्ष 2020-21 में दो चार सात नौ पाँच हज़ार टन अनुमानित किया गया है। तो 2018-19 की अपेक्षा वर्ष 2019-20 में खाद्यान्नों के क्षेत्रफल में सात दशमलव तीन नौ प्रतिशत की यहाँ पे वृद्धि देखी गई है। इस अवधि में खाद्यान्न के उत्पादन में भी बत्तीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। प्रदेश में सर्वाधिक क्षेत्र में गेहूँ, जो कि एक शून्य दो दो सात हज़ार हेक्टेयर है, इसमें बोया जाता है। मतलब कि अगर बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा कौन सा अनाज बोया जाता है प्रदेश में, तो वो है गेहूँ, जो कि एक शून्य दो दो सात हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में बोया जाता है। तो प्रदेश की इसके बाद प्रमुख वाणिज्यिक फसलें कौन सी हैं ये भी जान लीजिए। तो कपास तथा गन्ना ये मध्य प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसलें हैं। इसके बाद बात करते हैं बीटी कॉटन की। तो मध्य प्रदेश में बीटी कॉटन बीज का उपयोग 2002-2003 से भारत सरकार के पर्यावरण एवं वन मंत्रालय की जीईएसी की अनुशंसा व निर्धारित शर्तों के साथ प्रारंभ हुआ था। 2020-21 में छः लाख चौवालीस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में बीटी कॉटन का उत्पादन हुआ है। इसके बाद है एफपीओ। तो भारत सरकार द्वारा दिनांक उनतीस फरवरी 2020 में एफपीओ यानी कि formation and promotion for farmer producer organisation योजना जो है ये प्रारंभ की गई थी, जिसके तहत प्रदेश में आगामी तीन वर्षों में एक हज़ार नवीन किसान उत्पादक संगठनों का गठन किया जाएगा और हर एक विकास खंड में कम से कम दो एफपीओ गठित किए जाएंगे। इसके बाद है सबमिशन ऑन एग्रीकल्चर एक्सटेंशन यानी कि आत्मा कार्यक्रम। तो जो कार्यक्रम है ये 2005-2006 में भारत सरकार की सहायता से लागू किया गया था और पूर्व में इसका नाम विस्तार सुधार कार्यक्रम था, जिसे 2014-15 में परिवर्तित कर दिया गया था।
इसके बाद है सॉइल हेल्थ कार्ड योजना। तो 2019-20 में इस योजना को लागू किया गया था और इसके अंतर्गत 313 प्रति विकासखंड एक ग्राम का चयन किया गया है। कृषकों के काश्त योग्य एक लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ चौंतीस खसरों से एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पचासी मृदा नमूना एकत्रीकरण कर विश्लेषण उपरांत एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ पचासी कृषकों को सॉइल हेल्थ कार्ड वितरित किए गए हैं। इसमें से प्रदेश के पचास विभागीय मिट्टी परीक्षण प्रयोगशालाएँ संचालित हैं। इसके बाद है कृषि यांत्रिकरण। तो 2019-20 में फार्म पावर की उपलब्धता जो है ये दो दशमलव तीन तीन किलो हेक्टेयर थी। कृषि उपज के वैज्ञानिक भंडारण का कार्य Madhya Pradesh ware housing and logistic द्वारा किया जाता है। वर्तमान में एक सौ उनचास दशमलव तीन तीन लाख मैट्रिक टन कार्यशील भंडारण क्षमता है यहाँ की मध्य प्रदेश की। फिर है पशुधन। तो 2019 की पशु गणना के अनुसार प्रदेश में चार दशमलव शून्य छः करोड़ पशुधन तथा एक सौ छाछठ दशमलव छः शून्य लाख कुक्कुट एवं बतख पक्षी हैं। तो प्रदेश में आठ पशु प्रजनन प्रक्षेत्र हैं। इन प्रक्षेत्रों पर साहिवाल, हरियाणा, मालवी, निमाड़ी जर्सी तथा मुर्गा आदि उन्नत नस्ल के सांड पाए जाते हैं। वर्ष 2016-17 में प्रदेश में भारत सरकार द्वारा नील क्रांति योजना लागू की गई थी। योजना में तालाब निर्माण, केज कल्चर, मत्स्य बीज उत्पादन हेतु डेयरी निर्माण आदि सम्मिलित हैं। इसके बाद वन की बात करते हैं तो प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का तीस दशमलव सात दो प्रतिशत यानी कि चौरानवे दशमलव छः नौ वर्ग किलोमीटर वनों से आच्छादित है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में कि जो मध्य प्रदेश का क्षेत्र है इसका कितना प्रतिशत क्षेत्रफल जो है ये वनों से घिरा हुआ है। तो तीस दशमलव सात दो प्रतिशत है, इसे याद रखिएगा। राज्य के वन क्षेत्र का पैंसठ प्रतिशत आरक्षित वन, तैंतीस प्रतिशत संरक्षित वन एवं दो प्रतिशत अवर्गीकृत क्षेत्र है। फिर है बांस मिशन। तो बांस क्षेत्र के विकास के लिए वर्ष 2013 में बांस मिशन का गठन किया गया था। बांस मिशन का उद्देश्य बांस के मूल्यवर्धन हेतु अनुसंधान एवं विकास को बढ़ावा देना है। इस मिशन के अंतर्गत होता क्या है तो प्रदेश के 11 वन मंडलों में तिरासी स्व सहायता समूह के माध्यम से कुल 1020 हेक्टेयर क्षेत्र वन भूमि में बांस का वृक्षारोपण किया गया है इस योजना के तहत। फिर यहाँ पे बात करते हैं वन प्राणी संरक्षण की। तो प्रदेश में 11 राष्ट्रीय उद्यान एवं 24 अभ्यारण्य हैं। दो खरमोर अभ्यारण्य, दो सोन चिड़िया अभ्यारण्य, तीन घड़ियाल अभ्यारण्य तथा दो राष्ट्रीय उद्यान जीवाश्म संरक्षण हेतु हैं। राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य सोलह दशमलव सात नौ हजार वर्ग किलोमीटर में फैले हैं, जिनमें से वन क्षेत्र चौदह दशमलव आठ पाँच हजार वर्ग किलोमीटर अधिसूचित वन क्षेत्र है। तो देखिए इन पॉइंट में जितने भी डेटा हुए हैं, दिए हुए हैं, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपने प्रीवियस कोई एग्जाम दिया होगा मध्य प्रदेश का तो आपको आइडिया लग गया होगा कि क्वेश्चन कहाँ से पूछ लेता है। देखिए पूरा का पूरा आज का वीडियो ही इंपॉर्टेंट है, इससे काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि कोई भी एग्जाम हो एक ना एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनेगा। आगे देखते हैं उद्योग की बात। तो वर्ष 2019-20 में दो दशमलव आठ आठ लाख उद्योग पंजीकृत हुए हैं, जो कि पिछले वर्ष यानी कि 2018-19 की तुलना में तीन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत कम है। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योगों में 2019-20 में उन्नीस हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ रुपए की पूंजी निवेश की गई थी, जिनमें से नौ दशमलव नौ चार लाख रोजगार का सृजन हुआ था। रोजगार सृजन की पिछले वर्ष की तुलना में तीन दशमलव पाँच दो प्रतिशत कम रहा है। इसके बाद पर्यटन की बात करते हैं तो पर्यटन कार्यक्रम विस्तार के लिए मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का गठन फरवरी 2017 में किया गया था। 2016 में पर्यटन नीति बनाई गई थी, जिसमें 2019 में संशोधन करके सी प्लेन, एम्फीबियन पर्यटक वाहन, hotel, resort, convention centre, heritage hotel, hot air ballooning, wild life resort आदि को पर्यटन परियोजनाओं की सूची में जोड़ा गया था। फिर यहाँ पे खनिज की बात करते हैं तो हीरा एवं मैंगनीज अयस्क के उत्पादन में प्रथम, चूना पत्थर एवं रॉक फॉस्फेट के उत्पादन में द्वितीय तथा कोयला उत्पादन में मध्य प्रदेश का स्थान चौथा है। तो ये पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। 2019-20 में मुख्य खनिजों का उत्पादन मूल्य एक हज़ार सात सौ अंठानवे दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए रहा है, जो पिछले वर्ष की तुलना में सत्ताईस दशमलव चार प्रतिशत कम है। इसके बाद विद्युत उपलब्धता की बात करते हैं तो दीर्घकालीन विद्युत क्रय अनुबंधों के कारण प्रदेश में विद्युत उपलब्धता नवंबर 2020 में इक्कीस हज़ार दो सौ बीस मेगावाट रही है। सड़कों की बात करते हैं तो राज्य में कुल सड़कों की लंबाई सत्तर हज़ार नौ सौ इकसठ किलोमीटर है, जिनमें से राष्ट्रीय राजमार्ग आठ हज़ार आठ सौ अंठावन किलोमीटर, राज्यीय राजमार्ग eleven thousand three eighty nine kilometre है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था के सुधार एवं विकास हेतु दिसंबर 2000 से प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना क्रियान्वित की जा रही है। फिर सिंचाई की बात करते हैं तो राज्य की 10 प्रमुख नदियों में वार्षिक औसतन इक्यासी हज़ार पाँच सौ मिलियन घन मीटर पानी उपलब्ध रहता है, जिनमें से मध्य प्रदेश को छप्पन हज़ार आठ सौ मिलियन घन मीटर पानी मिलता है, जो कुल उपलब्ध जल का 69.7 परसेंट है। वर्ष 2018-19 में सिंचित क्षेत्र ग्यारह हज़ार तीन सौ छप्पन दशमलव दो हज़ार हेक्टेयर हैं, जो गत वर्ष से सात दशमलव चार आठ प्रतिशत अधिक हैं। शुद्ध सिंचित क्षेत्र में सर्वाधिक सिंचाई कुएँ एवं नलकूप से, जो कि छिहत्तर दशमलव एक तीन प्रतिशत है, उनसे होती है। इसके बाद नहरों एवं तालाब यानी कि बाईस दशमलव तीन सात प्रतिशत होती है इनसे। और 2018-19 में समस्त फसलों का बारह हज़ार छः सौ सतासी हज़ार हेक्टेयर भूमि सिंचित थी, जिनमें से गेहूं के अंतर्गत सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक रहा है। अब यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी हुई हैं, इन्हें भी देख लेते हैं। तो वर्ष 2020 के अंत में कुल बेरोजगारों की संख्या चौबीस दशमलव सात दो थी, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में इक्कीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत कम रही है। प्रदेश की एक दशमलव दो नौ लाख बसाहटों में लगभग पाँच दशमलव पाँच सात लाख हैंडपंपों एवं सोलह दशमलव तीन आठ हज़ार नल जल प्रदाय योजनाएँ हैं, जिनके माध्यम से एक दशमलव शून्य आठ गाँव बसाहटों में प्रति व्यक्ति पचपन लीटर जल के मान से जल उपलब्ध करवाया जाता है। प्रदेश के आदिवासी एवं अनुसूचित जाति बाहुल्य चौवालीस जिलों में 150 दीनदयाल चलित अस्पताल संचालित हैं। और लास्ट है प्रदेश में ग्यारह केंद्रीय जेल, इकतालीस जिला जेल और तिहत्तर सब जेल एवं छः खुली जेल हैं। तो जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए मैंने आपको इस वीडियो में, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। हर एक एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो अगर आपको एक बार में ये डेटा याद नहीं होता है तो या तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो को दोबारा भी देख लीजिएगा। ये डेटा आपको ज़रूर याद रखने हैं, क्वेश्चन यहाँ से आने ही आने वाला है। बाकी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही नई वीडियो आए उसका तुरंत आपको नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं अगले अंक के प्रकाशन के बाद, तब तक के लिए take care and thank you guys.